मेरे प्रिय छात्रों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ ही होंगे। आज की वीडियो में लाए हैं एक्सरसाइज 3.2 का ये 15 नंबर का क्वेश्चन, बहुत इजी है, देखेंगे आप सॉल्व करेंगे 15 नंबर। देखिए ए दिया हुआ है, ए यहाँ मैट्रिक्स है थ्री बाई थ्री ऑर्डर का, तो कह रहा है इसका मान ज्ञात कीजिए, A square minus five A plus six I. यहाँ सिक्स इंटू आई है, आई है यूनिट मैट्रिक्स, इकाई आव्यूह, जिसका diagonal element one otherwise zero. तो यहाँ आई जितना ए ऑर्डर का है मैट्रिक्स उतना ही ऑर्डर का आई लेना है यूनिट मैट्रिक्स, अर्थात ए है थ्री बाई थ्री ऑर्डर का तो आई भी लेंगे थ्री बाई थ्री ऑर्डर का। जिस तरह का पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है उसी तरह का सोलह नंबर भी है, तो पहले हम लोग पंद्रह नंबर को देख लेंगे। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ कह रहा है ए स्क्वायर, तो सबसे पहले ए स्क्वायर निकाल लेंगे, क्योंकि इस सब का वैल्यू निकाल करके, जैसे ए स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे, ए दिया हुआ है, आई का मान हम जानते ही हैं थ्री ऑर्डर का, और यहाँ रख देंगे और इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ से इसका वैल्यू प्राप्त हो जाएगा। जैसे देखिए पहले ए स्क्वायर निकाल लेंगे, क्या निकालेंगे, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर को लिखेंगे ए इंटू ए। जैसे किसी क्वेश्चन में ए क्यूब दिया हुआ रहेगा तो पहले वहाँ ए स्क्वायर निकालिएगा ऐसे करके, उसके बाद ए क्यूब निकालिएगा तो उसको लिखिएगा ए स्क्वायर इंटू ए। अब इसको ए इंटू ए लिखे हैं तो ए का वैल्यू यहाँ से देंगे, ये है two zero one two one three one minus one zero. फिर यहाँ ए का वैल्यू देना है एक बार और, two zero one two one three one minus one zero. अब यहाँ दोस्तों इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, और मल्टीप्लाई करने का रूल जानते हैं आप लोग, first row first column, first row first column, फिर फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, फिर फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, इस तरह की क्रिया हम लोग करते रहते हैं जब तक कि इसका टोटल कॉलम समाप्त न हो जाए। तो इस फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो टू इंटू टू होगा, two into two plus zero into two plus one into one, ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। फिर इसी तरह से फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, तो two into zero plus zero into one plus one into minus one. अब इसी तरह से फर्स्ट रो को थर्ड कॉलम से, तो two into one plus zero into three plus one into zero.
फिर second row first column two into two plus one into two plus three into one. Second row second column तो two into zero plus one into one plus three into minus one. अब सेकेंड रो थर्ड कॉलम तो टू इंटू वन, ये टू है, two into one plus one into three plus three into zero, three into zero. अब थर्ड रो फर्स्ट कॉलम तो one into two plus minus one into two plus zero into one. Third row second column one into zero plus minus one into one plus zero into minus one. Third row third column one into one minus one into three plus zero into zero. Element को मल्टीप्लाई करके ऐड करते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, दो दूनी चार प्लस ज़ीरो प्लस एक होगा, यहाँ zero plus zero minus one होगा, यहाँ two plus zero plus zero होगा, four plus two plus three, zero plus one minus three, two plus three plus zero, two minus two plus zero, zero minus one, ये zero one into minus one तो माइनस वन प्लस ज़ीरो, ये हो जाएगा दोस्तों one minus three plus zero. इसको लिखेंगे इतना, four one five minus one two four two six three nine minus two five zero minus one और ये माइनस टू, ये स्क्वायर निकल गया। क्या निकल गया दोस्तों? ए स्क्वायर। अब यहाँ जो इक्वेशन दिया है यहाँ से चलेंगे ना, ये A square minus five A plus six I, इसी का मान ज्ञात करना था दोस्तों, तो इसलिए इसको लेके चल रहे हैं। ए स्क्वायर का वैल्यू यहाँ से दे देना है, five minus one two nine minus two five zero minus one minus two, ये दे दिए ए स्क्वायर का वैल्यू माइनस फाइव इंटू, अब यहाँ से ए का वैल्यू देना है, किसका वैल्यू देना है दोस्तों? ए का वैल्यू, ए यहाँ है, क्वेश्चन ही है, two zero one two one three one minus one zero plus six into I, जितना ऑर्डर का ए है उतना ऑर्डर का आई यूनिट मैट्रिक्स, तो one zero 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 one zero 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 one, diagonal element one otherwise zero.
अब क्या है दोस्तों, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, आगे देखेंगे। तो अब देखिए इसमें फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है, इसमें सिक्स से कर देना है। इसको एक स्टेप लिख देते हैं ऐसे, five minus one two nine minus two five zero minus one minus two. अब फाइव से यहाँ मल्टीप्लाई कर देना है, फाइव को टू से करेंगे टेन होगा, फाइव को जीरो से जीरो, फाइव को वन से फाइव, फाइव को टू से करेंगे टेन होगा, फाइव को वन से करेंगे फाइव, फाइव को थ्री से फिफ्टीन, फाइव को वन से फाइव, फाइव को माइनस वन से माइनस फाइव, फाइव को जीरो से जीरो। अब यहाँ सिक्स से करना है तो ये होगा six zero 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 six zero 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 six. अब ये दोस्तों ये प्लस वाला है, ये दोनों प्लस वाला है, ये भी प्लस वाला है और ये भी प्लस वाला है, दोनों को ऐड कर देंगे और बीच वाला को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर अब दोनों को ऐड करेंगे, यहाँ से पाँच और छः को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा ग्यारह। माइनस वन में ज़ीरो को ऐड करेंगे, माइनस वन में किसको ऐड करेंगे, ज़ीरो को ऐड करेंगे। यहाँ देखिए दोस्तों पाँच प्लस छः ग्यारह हो गया, फिर माइनस वन में ज़ीरो को ऐड करेंगे तो माइनस वन ही रहेगा। दो में ज़ीरो को ऐड करेंगे दो होगा, ऐड करके लिख रहे हैं। नौ में ज़ीरो को जोड़ेंगे नौ होगा, माइनस दो में छः को जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा, पाँच में ज़ीरो को जोड़ेंगे पाँच होगा और ज़ीरो में ज़ीरो को जोड़ेंगे ज़ीरो होगा, माइनस वन में ज़ीरो को जोड़ेंगे माइनस वन होगा, माइनस दो में छः को जोड़ेंगे चार होगा। हाँ माइनस है ten zero five ten five fifteen five minus five zero. अब इसमें से इसको माइनस ग्यारह में से दस जाएगा एक, माइनस वन में से ज़ीरो जाएगा माइनस वन, दो में से पाँच जाएगा माइनस तीन, नौ में से दस जाएगा माइनस एक, चार में से पाँच जाएगा माइनस एक, पाँच में से पंद्रह जाएगा माइनस दस, ज़ीरो में से पाँच जाएगा माइनस पाँच, माइनस एक में से माइनस पाँच जाएगा चार, चार में से ज़ीरो घटेगा चार। दोस्तों यही होगा आपका फाइनल आंसर। तो इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा तो कहेंगे ज्ञात करने के लिए कहेगा तो हम लोग आसानी से ज्ञात कर लेंगे। जैसे सिक्सटीन नंबर में भी यही क्वेश्चन है, वहाँ ए क्यूब दिया हुआ है तो ए क्यूब को पहले ए स्क्वायर निकालेंगे, उसके बाद ए क्यूब निकालेंगे। ए स्क्वायर के लिए ए इंटू ए जैसे इसमें सॉल्व किए हैं उसी तरह से ए क्यूब, ए क्यूब को लिखेंगे ए स्क्वायर इंटू ए, फिर सबका वैल्यू निकाल करके उसमें रख देंगे, फिर वो ज्ञात हो जाएगा। अब हम लोग दोस्तों देखेंगे सत्रह नंबर का क्वेश्चन, क्वेश्चन है सत्रह नंबर, उसको भी देख लेंगे। सत्रह नंबर का क्वेश्चन ये क्या है, ये देखिए सत्रह नंबर।
सत्रह नंबर में कह रहा है, क्वेश्चन है यदि, अच्छा क्वेश्चन है, पूछता है यह question, A is equal to three minus two four minus two, ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, तथा आई यूनिट मैट्रिक्स ए है टू बाई टू का, तो वन जीरो जीरो वन ये यूनिट मैट्रिक्स है, एवं A square is equal to K into A minus two I हो तो ये two into I unit matrix हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, के का मान ज्ञात कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, जैसे उसको सॉल्व करते थे उसी तरह यहाँ भी ए स्क्वायर निकाल लेंगे और सबका वैल्यू पुट कर देंगे, बन जाएगा के का वैल्यू। के यहाँ क्या है, स्केलर है। के क्या है यहाँ, स्केलर है, कोई कांस्टेंट है, उसी का वैल्यू ज्ञात करना। अच्छा क्वेश्चन है, पूछता है। दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि नया अप टू डेट मिलता रहेगा। और वीडियो कैसा लगा इसके लिए आप लोग कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट भी करें, लाइक भी कर दें और शेयर भी कर दें। चलिए इसको देखेंगे हम लोग, ए स्क्वायर निकालेंगे यहाँ, क्योंकि ए स्क्वायर इजकल टू ये दिया हुआ है तो ए स्क्वायर का जरूरी है ए स्क्वायर, इसलिए ए स्क्वायर को लिखेंगे ए इंटू ए। ए का वैल्यू है three minus two four minus two into, फिर ए का देना है three minus two four minus two. अब क्या करना है दोस्तों, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। दोनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने का रूल जानते हैं, first row first column, first row first column, first row second column, फिर second row first column, second row second column. फिर से जानिए, दो आव्यूह का गुना तभी संभव होता है जबकि इसका कॉलम, फर्स्ट का कॉलम और सेकंड का रो सेम होना चाहिए। तो यहाँ देखिए दोस्तों, इसका जो ऑर्डर है, इसका फर्स्ट का ये है टू बाई टू, क्या है इसका ऑर्डर, टू बाई टू। दूसरा का भी ऑर्डर टू बाई टू है, तो इसका कॉलम और इसका रो सेम है, इसलिए यहाँ मल्टीप्लाई होगा और नया मतलब मैट्रिक्स जो मल्टीप्लाई करके प्राप्त होगा वो भी होगा टू बाई टू का, ये टू बाई टू का। इस तरह से आप ऑर्डर निकाल सकते हैं। फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करना है तो देखिए दोस्तों, थ्री को थ्री से करेंगे नाइन होगा, माइनस टू को फोर से करेंगे तो प्लस माइनस एट हो जाएगा। First row second column, three को माइनस टू से करेंगे माइनस सिक्स होगा, माइनस टू को माइनस टू से करेंगे प्लस फोर हो जाएगा। अब सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम करना है, फोर को थ्री से ट्वेल्व होगा और फोर को टू से करेंगे तो माइनस एट हो जाएगा। Second row second column, four को टू से करेंगे माइनस एट होगा और टू टू फोर हो जाएगा। तो इस तरह से इसको लिखेंगे हम लोग, नाइन में से एट माइनस होगा one, minus six plus four minus two, four, यहाँ भी होगा माइनस फोर। देखिए दोस्तों यहाँ पर ए स्क्वायर निकल गया। अब क्या करना है, यहाँ रखेंगे हम लोग नौ गिवन जो दिया गया है, A square is equal to K A minus क्या है, टू आई। तो ए स्क्वायर का दोस्तों ये वैल्यू दे दीजिए आप, one minus two four minus four. K को ऐसे रखना है, ए का वैल्यू वहाँ से देना है जो दिया हुआ है क्वेश्चन में। देखिए three minus two four minus two, three minus two four minus two, minus two into I भी आपको दिया हुआ है। देखिए यहाँ दोस्तों दिया हुआ है क्वेश्चन में one zero zero one, one zero zero one. अब क्या है दोस्तों यहाँ पर इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसमें से माइनस कर देंगे। चलिए one minus two four minus four is equal to K से मल्टीप्लाई होगा दोस्तों, तो ये होगा three K minus two K four K minus two K, और यहाँ दो से मल्टीप्लाई करेंगे two zero zero two, two one ज़ा टू, टू को जीरो से करेंगे zero, two into zero zero, two into one two. अब ये माइनस में है दोस्तों, ये आर एच एस में है, इधर आएगा तो क्या होगा प्लस, तो ले आइए one minus two four minus four plus two zero zero two is equal to three K minus two K four K minus two K. अब क्या है दोस्तों यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं, ऐड कर दीजिए। ऐड करेंगे तो वन में टू को ऐड करेंगे three, minus two plus zero minus two, four plus zero four, minus four plus two तो minus two, two is equal to three K minus two K four K minus two K. अब आव्यूह की समानता से दो आव्यूह जब बराबर होता है तो संगत अवयव इसका सेम होता है, अर्थात थ्री के is equal to लिखेंगे थ्री या minus two is equal to minus two, four K is equal to four, किसी भी तरह से निकालिएगा तो यहाँ के का वैल्यू सेम आएगा। तो यहाँ लिखेंगे हम आव्यूह की समानता से, देखिए बन गया दोस्तों, थोड़ा सा है, लिखेंगे आव्यूह की समानता से, इंग्लिश में by the equality of matrices. तो यहाँ देखिए फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का जो एलिमेंट है वो क्या है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट थ्री है और यहाँ क्या है थ्री के है, तो three is equal to three K, या किसी से minus two is equal to minus two K, किसी से भी निकालेंगे तो के का वैल्यू वन ही आएगा। के का वैल्यू क्या आएगा वन। तो लिखेंगे हम लोग three is equal to three K, तो ये थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, it means that K is equal to one. तो ये दोस्तों हम बोले थे शुरू में स्केलर है और इस तरह से के का वैल्यू क्या निकल गया, वन निकल गया। अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछता है ये क्वेश्चन। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। आप लोग इसी तरह से चैनल पर बने रहें और वीडियो देखते रहें।